चिल्ला पांच दिवस्थी आपणने जणान दान द्वारा समरुद्ध करी रहेला अक्षर ब्रह्म गुणातीत सत्रना आजना चठ्ठा दिवस्थी एक नुतन अध्याईनो आरंब थाई रहो छे कहवायू छे के राम सिंदू गन सज्जन धीरा चंदन तरू हरी संत समीरा जेम समुद्रन जल वादलो दूर दूर सुधी पहुचाडे छे अने चंदन व्रुक्षनी सुवास पवन खुणे खुणे लई जाई छे तेम वैदिक अने मौलिक प्रतिष्ठीत अने प्रमाणित अक्षर पुर्षो तमना ज्णानने जन जनना रदै सुधी पहुचाडवानु कारिय करियू छे गुणातित गुरु परंपराये गुणातित गुरु परंपराना आ विशिष्ट कारियने अंजली आपवा हवे आवी रहा छे अक्षर ब्रह्म गुणातित सत्रना आगामी प्रवचनू ते क्रममा आजना छठा दिवसे आपणे जानीशू मानीशू अक्षर ब्रह्मना उदगोशक ब्रह्म स्वरूप श्री बगज्जी महराजने नैरोबीना मंदिरमा रही सेवा सुत्र संबाडी रहेला पुज्य प्रियवरत स्वामी ने आपणे विननती करिये के तेवो सत्रना आजना छठा दिवसे अक्षर ब्रह्मना उदगोशक बगज्जी महराजनो विशेश परिचे आपणे करावे पुज्य प्रियवरत स्वामी गुणातीतो अक्षरम ब्रह्मा भगवान पूरशोत्तमा जनो जानन इदं सत्यं मुच्यते बवबंधनाद श्री स्वामिनारन बगवान नी जै अक्षर बुषवत्माराजनी जै उनातितानंद स्वामि महराजनी जै बगज्जी महराजनी जै सास्त्री जी महराजनी जै योगी जी महराजनी जै प्रमुक्स्वामि महराजनी जै महंत्स्वामि महराजनी जै प्रमुक्स्वामि महराज शताप्दे महत्सवनी जै भगवान स्वामी नारायने गड़रा प्रतन्ना इको तिर्मा वचना मुरुत्मा कयूं भगवान ना भक्ते भगवाननु सरूप अक्षर धाम सहित पुरुत्वी पर विराजेशे एम समझवू अने बिजा आगरपन एवी वात करवी अक्षर धाम सहित भगवाननु सरूप अले के अक्षरे सहित पुर्शत्वत्वन नी वात आ समझवानी अने बिजाने करवानी वात भगवान स्वामी नारायने करी भगवान स्वामी नारायने आ आग्ञा भगजी महराजे प dato अधर जिली भगजी महराज पते अनादिना बुरुष परन्तु लौकिक द्रश्टिय जुए तो एमने गोपाणन स्वामी थकी आ अक्षर नी निष्ठा थै विक्रम सम्वाद धार सोने पंचानू थी ओगनी सोने आठ सुधी तेर वरस एमने गोपाणन स्वामी नो समागम कर्यो मन कर्व मचने गोपाणन स्वामी ने राजी करया अने गोपाणन स्वामी ये पन एमनी अंतिम अवस्ता वख़दे एमना तमाम शिश्यो संतो हरी बक्तों दौर्सो जेटला संतो हरी बक्तों ने गोणाति दान स्वामी अक्षर शे एनी निष्ठा गरावी जुनागर बदान अने बगजी महाराज पन गुपान स्वामी ना अंतर धान थाया बची गुणाति दान स्वामी ना समागम करवा लागया स्वामी ना समागम थी एम ना अक्षर नी निश्ठा विशेश द्रड थाई अने बची तो जे मुड़ों खादो होए एनो ओडकार आवे आवे ना रहे नहीं एम बगजी महाराज जे कोई हमना योगनी अंदर आवे एन्य गुणाति दान स्वामी अक्षर नी निश्ठा गरवदा बगजी महराज दर वर्षे गुनाति दान स्वय न समागम करे समागम करी ने पाचा जारे महुआ जाए तो महुआ मंदिर नी अंदर पन हरी बक्तों ने कथा वर्दा करी आक्षा नी निश्ठा कराव दा एक वकत महुआ मंदी नी अंदर बगत जी महाराज विराज माना दा ए वकत दे दामा सेट, फुल चलन सेट, दिलादर बाई, गीगा बगत अब दा बैठेला अने तेरे दामा सेटे बगत जी महाराज ने प्रशन पुछो कि सत्संग नी अंदर अक्षर नी वाच थाई छे, ए अक्षर ते सुँछे आओ जया प्रश्न पुछो ले बगत जी महाराज बुदे वचना मुरुत ना अधारे गर्रा ब्रतन नुँ 21, 63 मुँ बगरे वचना मुरुत ना अधारे अक्षर ना महिमानी वातो करी अन्य ए अक्षरा गुणादितान समी छे ए पन वातो करी ए गोपान समी ए वगणी सोने 15,опन मा रतना भगाई अनने डोसा भगत भाधराना एमनी पासे जे अक्षर नी वात करावेली ए वातो करी अने भगत जी महाराजे पोते गोपान समी थकी जे साम्डेली एव आतो पन करी एमा केशव जीवन दास ने एक प्रसंग कयो के केशव जीवन दास करेने एक सादू अदा इंदुस्तानी या सादू पण वर्ताली अंदर रेदा गोपान समी नो समागम करदा एक वके दम्दावद नी अंदर गया अने ये मख़ते त्याना एक संतिवाद करी कि तम्हे अंदावद देशना थे वरताल नी अंदर रोशो माटे तम्हारू कल्यान नहीं थाई अभी बात करी तर एक दम मुझाई गया औने तरद बरताल गया अने त्या गोपान स्वामी नोदाय ले नावली गया अने नावली माँ गोपान स्वामी पासे जई एने एक दम रोवा लागया स्वामी एक दू केम शू थायू लेमने एक दू के मने पेला देशने आऊ केशे के तारू कल्यान नहीं थाय गोपान स्वामी कयो के उतने छती देहे अक्षर धाम बताविश अने थोड़ा वकत पछी गोपान स्वामी वर्ताल बदार्या गुनादी दान स्वामी पने वकते देहां बदारेला अने केशव जीवन दासने कयो के मेदने कहलू के उंतने छती देहे अक्षर धाम बतावीस आ गुनाति दान समी अक्षर धाम अचे भगत जी महाराजे कयो के आवाद जार गोपान समी करेली एवकते हुँ हजार अतो ने मुखो मुख गोपान समी थकी अमे आवाद सामडेली शे आवा गनावदा प्रसंगोनी वाद करी महुवाना हरी बक्तोने भगत जी महाराजे गुनाति दान समी अक्षर ब्रह्म चेवी निष्ठा द्रड करावी अने त्यार पचीतो जे कोई भगत जी महाराजने योगमा आवे अने आ वाद करदा अने समवत ओगनी सुने 20 सालनी अंदर गुनाति दान समी जयर भगत जी महाराजने साक्षात कार करावयो अने साक्षात कार करावया बचीतो भगत जी महाराजे आ अक्षर नी मोरली वगारवा माडी महँआन विठ्थलबाई पोते वात करदा कि आप राग्जी बक्ते मायाती पर रही गुनाति दान समी अक्षर छे गुनाति दान समी अक्षर छे एवी मूर्ली वगारी तेथी प्रक्रुति पूरुस्दी मोटा-मोटा ना पन द्यान छुटी जाए एवी मोरली बगजी महराजे बोते वगाड़ी अने बदाने अक्षर नी निष्ठा द्रोड करावी गुनाति दान स्वामी पते जुनागर निंदर विराज माना दा अने बगजी महराजने वातो करवने अमने सौंपेलू एवखदे मेवासन हरी बक्तो करसंजी विप्र अने हर जीवन बाई शंकर महराज वगेरे गुनाति दान स्वामी पने आ करसंजी विप्र नो संकल्ब जानी ने कहुँँँगे गुनाति दान स्वामी तो अक्षर नो अवतार शे माटे बिजो कई संकल्ब करशो मा तावी रिते जेकोई एमना योगमा आवे अने भगेची महराज अक्षर नी निष्टा एद्रवड करावदा राजकोर्ती मंगर्जी शेट मंगर्जी ठककर अने वाला भगत अने बसो जड़नो संग गुनाति दान स्वामी नो समागम करवा माटे जुनागर आवेओ गुनाति दान स्वामी अवकते जुनागर्मा नो दा वन्थली नियंदर अदा अले बदा तन्या थी वन्थली आवेओ अने वकत अने मंगर्जी ठककर अने भगत जी महराज कथा वरदा करता अने प्रश्टन पुछो के अक्षर धाम नी बात थाए छे तो अक्षर धाम सूँ छे गुनाति दान स्वामी अवकते जुनागर्मा सुता दा बगजी महराजे अमने निर्देशी ने किदू का सुता छे एज अक्षर धाम छे एवाक अच्छ जनना संग ने पस गुना जर्णा संगने पन खुनाथी धान स्वामी भगजी महराजए आगुना ती धान समी अक्षर ब्रह्म शेवी निष्ठा द्रओक रखवी गुनारि दान सामी जुनागति नियां दुल्क कर ölघा, एवकधे गडरा थी मन गतकर सौमी नो गडल करते, अमन जी ठक कर ले, हर जी ठक करना बते दिखरा अने गड़राती समागम करवा आवू ए दुशकर के वाए छदा पॉन स्वामी नो महिमा समझी ने समागम करवा आव्या ए वकदे बगजी महराज सबानी अंदर वातो करदा दा गड़रा परतम नो 21, 33, 31 अने अक्षर ब्रह्म नो खुब महिमा करी त्या गुणाती दान समी बैठेला एमने किदू किला प्राग्जी मजकूर वयो गयो लेके मुद्दो चालो जाई छे ए वकदे मन्जी ठक करे प्रश्ण बुचे ओ के स्वामी मजकूर सू त्यार बगजी महराजे किदू के आज बदी अक्षर ब्रह्म नी वातो करी आ गुणाती दान समी शे एज अक्षर ब्रह्म शे एम समझवू एज मजकूर शे आम बगजी महराजे मुटा मुटा ने पन गुणाती दान समी अक्षर ब्रह्म शे निष्ठा द्रड करावी। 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 अंतरनी अंदर आववदा आनन्द शे मने केम आनन नथी आवदो तेरे दामा सेटे किदू तमे पन बगजी महाराद ना वचने स्वामी अक्षर शे एवु मानसो तो तमने आनन्द आवशे अले के अमने किदू कि मने तो गुणादी दान समी पोते पंडे केतों मानू दामा सेटे वगजी महाराद ने वाद करी का वागा खाचर आवू कैशे अले वगजी महाराद एकदम ध्यानमा बेसी गया अने ध्यानमा बेसी अने वृत्ति द्वारा गुणादी दान समी सभामंडप मा वातो करदा दा त्यां थी बोलावया गुणादी दान समी एक सेवक संतनों हाथ पकड़ी ने आवया अने भगजी महाराद ने कुदो लगया प्राग्जी मने केम बोलावयो तारे भगजी महाराद ने कुदो का वागा खाचर चे अने प्रश्न पुछो होँछे अले वागाखाचर एव रश्ण बुजो के स्वामी अब भगजी महराज प्रागजी भक्त तमने अक्षर कैशे तो तमें पंडे अक्षर छो तारे गुणातितान समी माथु अलावी ने हा पाड़ी के प्रागजी कैशे बरोबर छे अले प्रतिती आवी गई अने कारण देना भाव तड़ी गया तो आवी रिदे बगजी महराजे वागाखाचर जेवाने पन गुणातितान समी अक्षर छे ए निष्ठा द्रड करावी जे कुई आवे अने बदाने आ गुनातिदान स्वामी अक्षर छे, स्वामी अक्षर छे, एवी वातो पुदे करदा, तिरिकमदास कोठारी एदा, ए तिरिकमदास कोठारी गुनातिदान स्वामी नो महिमा खरो, पन स्वामी अक्षर छे, ए निष्ठायमना जीवन नी अंद कोठारी एकदम उसके राट मा आवी गया अने एम ने कि दू का ओ छकमा आवी ने स्वामी नो अप्रम पार महिमा दू के छे तो कोग दिवस्ताने मार पड़ से आवी वाद करी तो पन भगत जी महारात तो कहीं एनो लक्षमा लिदू नहीं पछी तो तु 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 कोठारी ने निश्चय थायो आम मुटा मुटा दरेक्त ने भगत जी महारात पोते गुनाति दान स्वामी अक्षर ब्रह्म शे ए निश्ठा करावदा अने एनी अंदर गणो बदो विरोध पन सहन करो पर दो गणे बदी मुश्केली पन आवती ए मुश्केली नो सामनो करी पन भगत जी महारात पोते आ गुनाति दान स्वामी अक्षर शे ए वातो करदा श्री जी महाराजे गडरा मद्यना सत्तावनमा वचनावनमा वात करी शे के मने भगवान मढया शे ते जे जीव मारो संग करे तेने आगर हूं कल्यान नी वात न करू तो मारू गिन्यान शा क कामनू एम विचारी ने उपदेश कर्या निमित्ते थोड़ी गणी कई उपादी आवे तो एपन सहन करी ने परमेश्वन नी वात करे आवनी अंदर एक कायर पनू राखे नहीं आवी वात करी के मने जे बगवान मढया नी वात ना करू तो मारू ग्न्यान शा कामनू तो उपदेश कर्या निमित्ते श्रीजी महाराजे कदू थोड़ी गणी उपादी आवे श्रीजी महाराजे तो थोड़ी गणी उपादी शब्द वापरियो शे पन बगजी महाराजे तो अनेक उपादी केदा मुश्केली विगनो एनो सामनो करी ने पन अगुनादी दान अक्षर ब्रम्म छे ए महिमानी वातों एमने करी जहें पतंगियु छे सामे चाली अगनी अंदर पड़े एम बगजी महराज आ भीगनो मुष्केली अपमान एने सामे चाली ने अमने स्विकार्या अने स्वामी अक्षर छे ए वात नी निष्ठा दरेक्त ने करावी अने एनी यदा एक यवड आत्मान स्वामी एमने बोते वगजी महराज ने वाद करी के प्राग जी के जे कुंडल पेरवा थी कान कपाता होए ते भले कुंडल सोनाना होए गरे्णु सोनानु होए ते कुंडल शामाटे पेरवा एम उक्षर छे ए वात के वात प्यान आटली बीदी पोदे समझता आदा गुनादी दांस्वामी अक्षर छे वो महिमा समझता निष्ठा वाड़ा आदा धर्मनियम वाड़ा आदा चदा पोण गुनादी दांस्वामी अक्षर छे वाद प्रवर्दावी शक्या नहीं गुणाधिदानसवामी एमनो महीमा पण किदोशे? केवड आतमानसवामी त्याग वेराज्ये वाला क्यारे पाकी रसोई लेनि धर्मनियममा द्रप्ता वाला तो धर्मनियममा त्याग वेराज्ये पाडवानी अंदर शुरविर थाया परन्तु अक्षर भ्रह्म शे एवो महिमा केवानी अंदर शुर्वीर थाई शक्या नी जार बगत जी महाराज एनी अंदर पन पोटे शुर्वीर थाया अने बगजी महराज ये बधा महिमानी वातों शारू करी, एवखते खुब वातों करी, तर किटला के विरोध करी ने गुनाजी दान समय ने कुदू कि तमे प्राग जी ने सम ख़़ाओ, कि आसी पते अक्षर कहे नि, बगजी महराज पते गुनाजी दान समय पासे गया, गुनाती दान स्वामी कुदो ला प्राक जी आडशी केमग्यों तो गच जी महारादबो कुदो के स्वामी तमे मने पपक पकड़ावया ने तो गुनात्ज दान स्वामी पोते उना नींदरप रदा अने वक्ते कमास शेट गुनाछी तान शवयू समागम करवा आविय। समागम करी ने जदा-द बगत जी महाराज कि किसाड सेट क्या जा शो अने बछिया मने बयसाडि ने किसाड सेट पवित्रान समी ने पण वात कर पवित्रान समी ने आक्षर ना महिमानी वात कर पवित्रान समी अगे जुना कर पदारेला एक दिवस बगजी महाराच बोधे पवित्रान समी ना आसननी भाजी उमा रामचरन्दा समी ना आसन अदू त्यां जेने रामचरंदा स्वामी ने गुनादी दान सहीना महिमानी वातो सरू करी 21, 21, 21, 21 वचना उर्ण आधारे गुनादी दान स्वामी अक्षर छे वात सरू करी एमा रातना बार वागया एवकदे पवितरान समी जोड़ती लाकडी बचाडी अने प्रागजी भक्तने किदू कल्या प्रागजी आवे तो बार वागया अक्षरनो साल तू मुक ले तरदत बगजी महराज पवितरान समी पासे पहुँचियने किदू के स्वामी आ गुनाधिदान स्वामी अक्षर ब्रह्म छे एम समझी नेनो मन कर्म वचने समागम कर्शो तोज अक्षर दाम्मा जवासे ने स्रीजी महाराज वस्ता से आवी जया वात करी तेरे पवितरान स्वामी एकदम उष्केराई गयाने किदू के तू मने क्या स्वामी नो स्वारूप समझावा वाड़ो भगत जी महाराज वते वात करी वर्तान नी अंदर देढका तो खुब डाम्बया परन तू कोई मनीदर नहीं मड़े होई अने गुनाधिदान स्वामी तो मनीदर शे अने वदारे उष्केराई ने किदू के हुँ देढको अने तू मनीदर भगत जी महाराज तो गुनाधिदान स्वामी तेम चदापन एमने भगत जी महाराज मनीदर एव समझायू अने किदू के जाओं तो ने विमुक ना करू तो मारू नाम पवित रानन नहीं एवक ते भगत जी महाराज किदू के स्वामी अवे तो अक्षरदाम मती श्रीजी महाराज आवे तो पन एमनो करू विमुक थाओ एवो रयो नथी जम पारस्मणीना संग्ती लोडू सुवन थाई गयू ए पारस्मणीना संग्ती पन पाछू ए सुवन मादे लोडू थाई नी एविवाद करी त्या गुणादी दान समी आवया और गुणादी दान समी किदू के प्राग्जी पवित्रान समी नी माफी माग अले बगेची मा अपड़ी दान स्वामी ने बराबर सेव्या होए अने गुनादी दान स्वामी जो अक्षर भ्रह्म होए एवात साची होए तो आपड़े भेगा बेसीने कथावर्दा करवी छेने जेवू छेवू छेवू अपड़े करवू शे अवी बात करी पची तो पवित्रान स्वामी ने गुनादी ने सांध बाड़ें भगजी महारत ने पोता ने आसेने लई गया अने भगजी महारत उपर राजी पो बतावदा कईू के प्राग जी तु खरे खर माथा विनानो थयो शे अने खरे कर जे करीने पन भगजी महाराजे अक्षर ब्रह्म नो उद्गोष करयो मोटा मोटा पन जे स्वामी नो मैमा समत्ता चता पना आवो उद्गोष करी शे क्या नहीं ए भगजी महाराजे पोते उद्गोष करयो अना पवित्रान स्वामी नावी वाद करी अना पवित्रान स्वामी पोते वर्ताल गया पछि आचारे महाराज गुर्दंदास कोठारी शुकानून स्वामी बदाने बेगा कर्या अन गुनाजिदान स्वामी ने पण बोलावयां अन जामी ने बोलावी ने किदू के स्वामी आमे अग्यार जन्ने वीमुक करवानो ठराव कर्यो शे एनी अंदर, केट लाग मुटा मुटा हरी बक्तो शे, ऐला ज़ी उल विचार करयो, क्होंगे मन्ची ठककर अदा, वाग खाचा अदा, मन्ची ठककर अदा, अने वसोना वाग्जी पै अदा, गारियनीनर नत्फु पटेल अदा, आवा मोटा मोटा हरी भक्तों शे एला मांटे ए बदा हरी भक्तों नू बंद राखियु शे अने बे जर्णू पछी नक्की करुँ शे प्राग्जी भक्त लगे भगत जी महराज अने सामजी भक्त ए बंदे ने विमुक करवानू नक्की करुँ शे त्यारे गुणातिदान समय किदू के सामजी भक्तने विमुक करवानू राखो प्राग्जी भक्तने रेवादो प्राग्जी भक्त दो मारे कैवा थी मारी मोटब किदी शे एदू ना कैसेले आडसी जसे पड़ाद सामजी बक्त नी वात्मा बिजानों विरोधावे छे माटे एनू याखनू राखो ते वक्या ते बिजा तो तैयार थाया पड़ पवितरान समय गिदू कि एतो मारी सामे बोलेों छे माटे एने विमुक करवानू तो मेन अक्की करिऊ छे एला माटे प्राग जी भक्त अंतल मारे विमुक करवाद चे गुणाजी दान समी ठाकर ठाकर कहीने दियादी निकड़ी गिया पण भगत जी महाराज औने सामजी भक्त बंदेने विमुक करया औने विमुक करया नो कागड ते जुनागर नी अंदर पहुंचयो अइन ुछूनागर्ण ने अंदर एकागर पहुंचियू ए वक्हत बगजी महराज एने पुते गरे जवा मंटे तैयार थेzy तो बगजी महराज ने लाड़ू आपया पन् लाड़ू ने अनदर जैर नाखी ने लाड़ू आपवाम आवया तो जेर आपी ने भगजी महाराज ने बिमुक करवा मा आवया तेम चदा पन भगजी महाराज हिम्मत हार्या नी अने ज्यारे सावर कुंडला पासे पहुंचेया नावली नदी पासे भगजी महाराज जो जोयू का लाडू नी अंदर तो तीवर जेर छे पन आवा जे सादू शेन तो जेर आपे अम्रुत आपे बदू सम छेम भानिन थोड़ी प्रसादी लिदी और बाकी जमीन नी अंदर उंडे दाटी दी जेती करिन कोई पशु पंक्षी पन खाई नी पन जेर नी एटली तिवर असर दे बगजी महारत ने आगर 40 शक्या पन नी येवक दे गाडा वाडा ने कयू के मने 18 रूपिया नी अंदर महुवा पहुचार गाडा वाडा एक दूग एक रूपिया आपो तो हुँ पहुचारू भगजी महारत पासे वदारे अद्धानी पची तो गाडा वाडो गाम मा जैना आवेव पन कोई मडियू नी अले 20 रूपिया मा एमने तिया अगर महुवा पहुचार्या अने प्रसंग तो खुब लांबो शे बे मैना सुधी स्रीजी महारत नी आगन्या प्रमाने अडद बाफी ने एनी उंदर गी नाकी ने नुँ पाणी पिदू त्यार कैक शादा ये बगजी महारत ने वड़ी परंद जेरनी असर जीवनना छेला स्वास सुधी रई छेले सुधी बगजी महारत ने लोईनी टसरो फुट्ती आउ अपमान सवन करीने पन वगजी महाराजे पुटे आ गुणाती दान शामी अक्षर छे वात चालू राकी विमुक करया पची पन गुणाती दान सामी जेया जाए त्यां दूर रहीने पन это मही मानी वात उ करे गुणाती दान स्वामी अम्दावाद पदारेला एवकद अम्दावाद मंदिन नी बाहर दर्वाजनी बाहर बेसीने जे कोई त्याती पसार धायने के के सबानी अंदर जे वातों करे अक्षर छे स्वामी पुदे नावा पदारे तो जता जता पन केका जाई छे अक्षर छे आ बेठू छे अक्षर छे एम अक्षर नी वातों करे लोको तिरसकार करे अपमान करे ते सहन करीने पन आ स्वामी अक्षर छेवी वातों विमुक थाया पची पन एमने पुदे चालू ज राखेली अने आजोईने एमने किटलो अपमान थाईब अशे एतो जहरे मोटा मोटा संतो हरिबक्तो एमने जहरे वातो करिदा आपने खबर बडे शुकान casino स्वामी एमने बगजी महराजनी आस्तिती जोईने कि दू कि बगजी महराजनम आजे अपमान वेठी हईँ शे एमने जे अपमान वेठी हो बिजो कोई सस्संग नी अंदर अपमान वेठी शके नहीं एना उबर्दी अनुमान थाए कि आमने किटलो अपमान सहन करियो हो से विठल बाई मववाना हरी बक्त एमने पन सास्त्रीजी महराजे बोते समवात ओगणिसोने पिस्तालिस्तनी सालनी अंदर भगजी महराद परम एकांतिक सत्पूरुष चे ए वचनामुर्दना अधार एमने साबीत करियो एमा गड़ा अंदेनों एकिसमा वचनाओर नी वाद सास्त्रीजी महराजे करी कि एमा बगवान सामिनारे ने कयू शे के जेम सोनानों दोरो छोय रुत्यूमा सर्खो पन उनाड़ाना तापे करीने ढिलो पड़े नी एम सस्संग नी इंदर गमे तेटलू दू खावे गमे तेव अपमान थाए तो पन जे पाचो पड़े नी ए द्रण सस्संगी वैश्णव शे आ वाद करी ते विठल बईने मववाना हरी बक्तोय कि दू कि आ वचनाम उर्थ तो भगजी महराज उपर उतरे शे करां कि आ सस्संग मा जेटलू बगजी महराज नू अपमान थाएव शे एव भीजा कोई नू अपमान थाएव न थी तो एना उपरती पन खबर पड़े आचारे महराज विहालाल जी महराज एमने पन गर्रा नी अंदर एक वकद विराज मान अदा अन भपोर्नी कक्था मां घर्ला ब्रदामनों 27 अधियेव वचनावल अने गर्ला नंतेनों 21 अधियेव वचनावल आ बे वचनावल जारे वंचाय तया विहालाल जी महराज भोते पन आप वाब बोलिया का बनने वचनाम उत्त तो बगजी महराज उपर उतरे शे कारण कि एमने जो अपमान सहन करियो शे अमें प्रत्यक्स दिठू शे एम करिने मववानो प्रसंग कयो कि एमने विमुक करेला अने वकदे भगवत प्रसाजी महराज अने अमें बदा त्यागर गयेला तो तड़के वेशी ने अपमान सहन करिने पन कथा वर दा साम्दे आउँ अपमान तिरसकार विजा कोई ये सहन करया नथी आउँ आचारे महराज पोते पन बोल्या ता आना उपर दी आपनने खबर बड़े किटला उदगार्वाब दा साम्दे आना धारे के वने किटलू अपमान सहन करियो हुशे सस्संग नी अंदर एवग देव के वातू के संस्तानी अंदर संप्रदाइनी अंदर जेनू सौथी वदारे अपमान थतू हुए कुतरानी जेम जेने कोई हडकारता हुए तेम छदा पौन जे स्थित ब्रग्न रही शकता हुए ए भगजी महराज जानवा तो आव अटलू बदू अपमान सहन करिने पौन भगजी महराजे गुणाती दान स्वामी अक्षर शे ए वात बदाने ए समझावी भगजी महराजे एक वकत प्रभुदास कोठारीने पन वात करेली भगजी महराजनी आवी स्थिरता जोई मान अपमान मा एकता जोई अटला बदा अपमान तिरसकार सहन करिया तेम छदा पौन जुदो संपरदाय स्थापे एवा हता छदा पौन पोते संपरदायनी अंदर रहा आवात सामडीने विहालाल जी महराजे प्रभुदास कोठारीने पन वात करेली के सर्वे अन समझू बदा एम समझे छे के आचारिय एपोते प्रागजी भगतनी मायामा मोँ पामी गया पन हुँ यानी मायामा मोँ पामयो नथी ये तो येवातों एकट छे एऊ बीजाने थाऊ गणू कठाने छे आवा अपमान ने तिरसकार बिजा कोई सहन करी शके नहीं तो आना उपरदी पन आपने खबर पड़े के बगत जी मारजे किटला अपमान तिरसकार सहन करे आसे पहने सहहन करिने पन येमने गुनाधी दान स्वामी अक्षर भ्रह्म छे ए गौनाधी दान स्वामिन गमन बाद जर भगजी मारत ने पाछा लेवामा आवेया सत्संग इंदर आवेया पची पन इमने आ वात तो कालू ज रखी सरु आतना वर्षोन इंदर शुकानन स्वामी ना मंदर मा फर्या तो शुकानन स्वामी ने पन स्वामी अक्षर छे अने स्वामी ना महिमा नी वातो करी अने खरेकर शुकानन स्वामी ने गुणाजी दान सवय ना महिमा पन समझावे पची थोड़ा वकत निंदर धंव गया शुकान स्वामी धंव गया बची पवित्रान स्वामी ना मंटनी अंदर बन बगजी महाराँ फर्दा पवित्रान स्वामी यन्ने पना वातो करदा अने समवत ओगणी सोने 25 साल मा चैतरी पुनमना समया पची आचारिय महराज ने बदो संग आननी अंदर गया अन आननी अंदर एवक ते पवित्रान समिनु अपमान थयू अने हाडो हाड ए अपमान लागी गयू अने तरदज वर्ता लावया सेवक संतने लईने अन अंतर नी अंदर बड़त राथ है श्रीची महराद ना परमंस मुमुक्षू एला माटे अमने साची वाद सुजी अंतर दस्टी थाई अने अमने थोग कोई कथावर्दा करीने शांती पमाडेव कोई शे अले सिवक संते किदू के बिजुतो कोई शे नी बदा आनन गया शे परमंस मुमुक्षू अने ए वकते पवित्रान समी बोते याद करायू के प्राग्जी तुझे कैछे वाद साची अने गुणादिदान समी अक्षर ब्रह्म चे वाद पन साची कार्ण के 21 साल मा मैं एवुई वाद करेली के आ भव मा तारेन मारे बेगा बेसवू नथी तारे दिया कि देलू के जो गुणादिदान समी अक्षर ब्रह्म होय तो आपड़े बेगा बेसी ने ए कथा वर्दा करवी छे ने जेवू शे तेवू गिन्यान करवू शे तो आजे तुमने कथा करे शे माटे स्वामी अक्षर शे वात साची शे अने पछी भगाजी महाराजी बोते विजनान्दास्वामी ने किदू के अवे पवित्रान स cynी ने गुणाति दान स वंी अक्षर शे निस्ठा बाकी थाई गयी शे एला माटे अवेमनो देर हैसे नहीं अचाइत्र मासनी अंदरा प्रसंग बन्यो अने अशार मासनी अंदर तो पवितरान स्वामी पोते धांमा गया आ मोटा मोटाने पन भगजी महाराजे पोते अक्षरनी निष्ठा एमने करावेली पछी बगजी महाराज ज्यांजा विचरान करदा पेटलादमा वर्तालमा आमदावाद निष्ठा करावी वास्दान दिवान एमने तो पोते वेदान्ति निराकारवादी एदा तेम चदापन बगजी महाराजे एमने साकार उपासना द्रड करावी अक्षर ने पुर्शोतमनी निष्ठा आ द्रड करावेली अने चल्ले बगजी महाराज बोते संवत ओगनी सोने तेपननी साल मा जुनागर मा चल्लो समयो करो सास्त्री जी महाराज नी गुरु बक्ती दी बगजी महाराज नु द्यांगर अपूर्व सन्मान थयू अने ए वकदे भगजी महाराज बोते आचारे विहलाल जी महाराज पन द्या हाजर एमनी बाजु मा बैसीने जुनागर ना बदा संतो बेठा होए आखा सोरटना हरी बक्तो चरो दरना पन किटला बदा हरी बक्तो द्यांगर बधारेला अवी मोटी सभानी अंदर आचारे महाराज नी उपस्ते दिन अंदर गुनादी दान सोय ना महिमानी वातो करे स्वामी अक्षर शे अने स्वामीना प्रसंगोनी बदी वातों करे अवी छड़े चोक गुणातिक ज्ञाननी वातों सामडी अने जागा स्वामी पन एकदम आननमावी गेला अने एमने पोते वात करी के चालीस वरस्तियों आ मंदिनी अंदर शू बरंदो कोई दिवस आवा देशकार जोया नथी भगत जी महाराजे आवकत पदारीने मायाने माथे पग मुकी अने मायाने दाबी दिदी अने गुणातिक ज्ञाननु गसादू कोई जरासर कूपन बोल करी चकी आवा देशकार में केयरे जोया न थी ताविर दे बगगत जी महाराजे पोते अने अनेक ने गुणातिदान समी अक्षर भ्रह्मा छे एनिश्ठाक गरावी ओन एनी अंदर शिर्मोड तो कहीच काई एवा सास्त्री जी महाराज ने आमने निश्ठाक गरावी सास् इंट जी महराज विज्ञानन स्व्मी न मंड़ना मुख्य संत, बद्डो कार्य भार आपने शंभाड़ा, और बगाज जी महराज एक वकत हति नी जुल सिवता डा, और सामे संतो हरी बगतो कथा संभड़ा डा, तैर सास्त जी महराज ने वो अश्चरे थाई। एमने थाउ के आएक तो ग्रस्त शे दर्जी शे अने सामे संतो हरी बगतो कथा वर्दा सामबडे शे अने पाच्छु जी सिव्वानू काम करचे नी सामूत जोता नथी भगजी महारजे अंतर्यामी बणे सास्त्री जी महाराजने कयू के सादूराम सुप इचारो शो के जीव प्राणी मात्रने बे लोचन बे आखो होई विद्ध्या वाडने त्रोन होई अने दर्मा वाडने साथ होई उसास्त्रमा लख्यू शे प्रण जिणानी ने तो अनन्त लोचन होई माटे उन्तो कपाडे थी देखूचु बलडे थी हाथे थी बदे थी देखूचु थाल से लागम करवा बैठा बहता बगाजी मारै किदू कि तूस्वामी नारहनी निस्था भास Commission समक्रव तरह शांच्र के बात करी ये वक त सस्तरी जी मारोय गिदू कि तम्या वाद करो शोब नेnot महारा गुरु विग्नानान स्वामी ए स्रीजी महाराद नी साधे बार वरस्तु दी रहेला छे ए वात करे तो हूं मानू तैरे बगजी महाराजे किदू के ता महारा गुरु जाने छे पने कई शक्ता न थी अने प्रसंग आपडे जानिये छे कि बीजे दीवस डोलिया नीच स drink आपडे अने रहें और सिछी महाराज फच्विग्नानान श्काशे गयाने कई कई स्वामी महाराद ना वकत मा स्रीजी महाराजे गुनातीान स्वामी एक्षर छे वात करी हूं मिरु यादगे तारे आजु बाजु जोई जोई के कोई छ여 नीये ताहरे हमिन्हे कैदू के स्रीजी महाराजे गणी वकत गुनादिदान स्वामी अक्षर ब्रह्म छे वाद करी शे वाद साची शे अनमे कानो कान सामडी शे अंतर द सास्त्रीजी महाराद डोल्या नीचे थी बाहन निकडी न कयो का आवाद अत्यार सुदी ये तमे मने केम करी नहीं तरहे किदू कै स्रीजी महाराज सरोबरी बगवान छे निष्ठा नथी थाति तो सौमी अक्षर जे वाद क्या थी निष्ठा द्रवड थाई पन किदू का आवाद साची शे माड़े तमार हायामा राग जो पन भगजी महाराजना समागम तकी सास्त्रीजी महाराजने एवी जबर्जेस निष्ठा थाई तो पची आमने हैयामा नाई परन्तु अनेकने आ निष्ठा द्रोड करावी आम भगजी महराजे पोते वातो करीने, कथावर्दा करीने, विचरण करीने, अनेक ने गुणाति दान समी अक्षर ब्रह्म छे आ निष्ठा द्रोड करावी। भगजी महाराद पोटे सिध्धान्ध नि अंदर द्रोड़ता, स्वामी अक्षर चे महिमा केदा परंतु पुर्षोत्तम ना दास चे, परभ्रम पुर्षोत्तम नारायन तो अक्षर तकी पन पर चे, आ सिध्धान्ध निमना जीवन अंदर अतिशे सपष्टता आदी, इला म भगजी महाराज ए लाधानी उपादी टाडवा माटे जुनागट जवा तेयार थया, अन्यमे जयत्पूर्नी अंदर अलाधा भगत नो योग धाईगियो, अले जयत्पूर्नी अंदर लाधा भगत भगजी महाराद ने को दो ओ, तमे तो गुनाजी दान स्वामी ना अन्यमे जयत्पूर्पनो द्रोग करे शे, माटे अक्षर दामनी अंदर नहीं जयाए, आ स्वामी नु ज्ञान नथी, कारण के अक्षर करता पन पर पर परभ्रम पुर्षोत्तम नारायन चे स्रीजी महाराज ए किदू, अक्षर ने पन लेन करी ने पोते स्वराठ थका व तो स्वामी ना महिमानी मने बातो कर शो, तर भगजी महाराजी कुदू के स्वामी नु आओ ज्ञान हतू नहीं, गुनादी दान स्वामी नु ज्ञान अक्षर ब्रह्म नु ज्ञान पन परभ्रम ना दास छे, ए ज्ञान हतू, तो आविर दे भगजी महाराजे पोते, अक सिध्धान्त नी अमना जीवन इंदर स्पश्ड़ता आती के अक्षर सहीत पुर्षवत्तम नु ज्ञान उनाधी दान स्वयमे अक्षर ब्रह्म एक ने अद्वितिया एम स्रीजी महराज पन अक्षर धी पर एवा परव्रम पुर्षवत्तम नारायन एपण एवा एक ने अद्वितिया आविर ःते वातोग करी ने भagad ji mas बिते अक्षर ने पुर्षवत्तम नु ज्ञा कि दो पन उत्तरसंदामा बगजी महाराद नी आवी अलोकिक स्थिती जोई ने कयू का गुनादी दान स्वामी नी कुरुपादी ते खरे करा स्रीजी महाराद ने वश्च करया शे अने एवू बोल्या का जेम चास वलोवे अने चास वलोवी एनी अंदर दी माखन काडीले एम तेंतो आ माखन शे स्रीजी महाराद नी मुर्ती रुपी माखन गजवानी अंदर आ प्राग्जी बक्ते मुकी दिदू शे एवू गुनादी दान स्वामी नी कुरुपा थी ते आवी स्थिती प्राप्त करी शे एव सुकानन स्वामी बोल्या तावा अनेकने गुनादी दान स्वामी बोते स्थिती द्वारा पन अनुभव करावयो गुरुदंदास कोठारी ने पन पोते पन सेवा भक्ती सस्संग बदू करदा दा परन्तु भगजी माराद नी स्थिती जोईने अनुभव थयो बगजी माराद ना अंतरनी इंदर गिक आनन्द जुदो अचे ए सूख काई जुदू लेशे तयारे किदू के तुपन सेवा करेचे हुँपन सेवा करुशू नियम धर्मन इंदर हुँपन वरतुशू पन तारा जेवो आनन्द मनेकें नथी तेरे बगजी महाराजे किदू का बदाने ब्रह्मनी मुर्ती सम्झो तो बगजी महाराजनो जिन्यान एक खाली वाच्यार्थ नो तू पर उन्ते ब्रह्मनो साक्षात कार करेलो अक्षर रूप होते थायला अले अक्षर मैं द्रष्टि अमने सरवत्र थायली अने स्थिति नो पन अनुभाव अनेक ने थायलो अम्दा आदना अचार्य पुर्ष्वत अंपरसाजी महाराज एमने पन बगजी महाराजनी स्थिति जोई गुनादी दान सम्झायलो कि तमारा जेवा बडवान पुरुष अजो सुदी में कोई जोया न थी एक मेना थी तमें आम्दा वत्म कथा वर्दा करो शो पर अनुभाव अनृव नित्यो न श्रदद दरेक कथा वर्दा सांबड़े बजन लिदे शर्द घंषованже आओ प्रताप ये कोई जोयाग न थी ये खरे कर स्वामीना प्रतापे ये तमारा जीवन इंदर ये आपन जोवा मले शे कृष्ण सरुपदा सास्त्री ये तो बदे विद्वान था खुबज बुद्धी शाड़ी खुबज विद्वान ने वयो वृद्ध दा ये शास्त्री ये योगिया भगत जी मारा जीवन समझायो पन भगत जी मारा जीवन श्थिती जोई उने ये इमने कीदू के प्राग जी भक्त तमे गुनाधी दान समीने खरे खरा सेवया शे अक्छर ब्रह्म ने सेवी ने एमना गुन प्रताप अइश्वर्य बद्दुच तमने प्राप्त थयूँशे तो भगत्जी मारे नी स्थिती द्वारा पन अक्छर ब्रह्म नो उदगोश ठदो अने दरेक ने अक्छर ब्रह्म नो महिमा इपण समझातो हतो त्यार पची बगजी महराजे पोदे अक्षर ब्रह्मना कारिय द्वारा पन अक्षर ब्रह्मना उद्गोश करेलो शे बातो द्वारा करेओ पोदानी स्थिती द्वारा पन अनेकने अक्षर ब्रह्मनों महिमा समझावेओ आने ए उपरांद अक्षर ब्रह्म नुझे कारिया एक कारिया द्वारा पन एमने अक्षर ब्रह्म नुदुगोश करे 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 अक्ष तो बेटा का तोड़ूं बेटा का जोड़ू. þुरीञी नैं धनमा ती तोड़ू. अने भगवाने ने संतपनी अंदर जोड़ू. अहां मौनने ममत्वमा थी बदाने दूर करी. भगवाने ने संतमा जोड़ू. है वी वाट पोटे बगजी महाराज पोटे करता. कोठारी ब्याचर बगत ने बगजी महराजा जोख मने तो अंतर नो केडियुपन सीवता आवडे से ता वे अनेक ना अंतर घड़ बगजी महराज दे पोते करिया पेटला द्ने अंदर राव सायब ने आता बगजी महराज अन जमीने पखी बाहर निकरदा दा त्या महापुरुषदास्वामी ने से दक्को वाग्यो ए पर्दा पर्दा रही गया त्यारे बगजी महाराजे किदू के सादूराम तमनारा देहने दक्को नथी मार्यो तमनारा स्वभावने दक्को मार्यो शे अनि तमनारा स्वभाव निर्मूड करिये शे आम सभाव निर्मुड करवानूं कारिय, माया पर करवानूं कारिय, ए अक्षर ब्रह्मनूं कारिय शे, ए द्वारा पन बगजी महराज आ उद्गोष कर्यो, बगजी महराज ने योगमा, सास्त्री जी महराज विग्नान दास्वामी, नारंचरन दास्वामी, पुर्षतम दा स्वामी खांदे सी आब दा संतों बगजी महारग मांटे पूते दोडा पेरी ने विमुख करें अमने तो बगजी महारग नो समागम करवा भादरोर्णी अंदर गया ये वकद बगजी महाराज अब दाने कदो आवकद तमे जे महारा सारू बाहर निकळा अचो ये बदाने जम कालिये नाग नो दमन करीने शिकुष्ण बगवाने यमना ने निर्विश करी एवी रिते तमारा दोशने कचडीने तमने ए ब्रह्मरूप ना करू तो पुर्षत तमना सम शे ये सम खाई ने बगजी महराजे पुधे वाद करी के बदाना स्वभाव दोश निर्मुड करवानू कारिया या सत्पूरुष करे शे ये बगजी महाराजे बत्ताविनु खरेकर अब दा संतो पुर्षवत्दम दा स्वमी बदे भ्रह्मर्शी केवादा विग्नान दा स्वमी बने वी स्थितिवाडा ए बदाने बगजी महाराजे माया पर करी अन अक्षर ब्रह्मनु जे कारिया छे ये अमने बदे चालू तो ए वकदे सास्त्री जी महाराजे कयू के बगजी महाराजे विग्नान दा स्वमी बदा वचना उर्थ भणावे आशे अने त्रोणे अवस्थामा अखंड बजन थाई शे ता आचारे महाराजे किदू तो अवे अधूरू के टलू शे तारे कयू के अधूरू एटलू शे के बगजी महाराजे वृत्तियों संकेली अने स्रीजी महाराजनी मुर्ती अंतरमा धारी महाराजनी मुर्ती साथे वातो करे शे इटलू अधूरू शे तारे अचारे महाराजे वकदे किदू के बगजी महाराजनू ज्ञान एमनें जतू नारे ये मने फकर शे एमने उ आचार यार्यों ने बधानी इच्छा दी और आपट इच्छा ब्रमाने ज, सास्त्री जी महराजे, एब गण जी ना ग्नानों पोधे साक्षातकार करे। भगत जी महाराजे आमने छले किदू गौंडल थी विदाहे लेतादा त्यारे के सास्त्र विद्याद में भनिली दीशे ब्रह्म विद्यामें तमने संपुन भनाविली दीशे माटे हवे तो तमे ए सुख्या रहो छो एम बिजाने पन सुख्या करो अने सास्त्र जी महाराजे ए भगत जी महाराजना जिन्यानने साक्षात कार करी अने एमने पोदे अनंतने सुख्या करवा माटे भगत जी नुए अक्षर ने पुर्षत्तमनु जिन्यान ए मुर्दिमान कर्यू अने सास्त्तरीजी महाराज पची योगीजी महाराजे, प्रमुक स्वैं महाराज पणे बगजी महाराज नो सरूप, योगीजी महाराजे पोटेज कि देलू? के प्रमुक्स्वमी ए भगजी मारत नुँ शाक्षात् सरूफचे अने प्रमुक्सवई महराजे ए भगजी नु ग्णान अक्षार पुर्षततम नु ग्णान दिग pled माजतु कर्यू अने एज भगजी महराजी नु ग्णान अत्यारे वर्तमान काड़े महन सही महराज एपण अक्षरने पुर्षत्तमनु ग्णान दिगंत मा प्रसरावी रहा छे तो आजना दिवसे अपड़े प्रगट जे महन सही महराज एमने प्राठना करिये एब भगजी महरादनु सरूप छे अमने पन एब भगजी महरादना जीवन अंदर जम्या जन्यान नो साक्षातकार हतो एवो साक्षातकार अमारा जीवन अंदर पन थाए अने बगजी महराज जीवन ना चल्ला स्वासुदी अक्षरने पुर्षत्तमने निष्ठा प्रवर्दावी शे एम अमेपन जिवन ना छिल्ला स्वास सुधी अक्षरने बुष्ट्वत्वने निष्ठा परवर्दावी शक्ये एउ बार बुद्धी शक्ति आपने आपे एज पराथना श्री स्वामी नारण बगवाननी जये ब्रह्म स्वरूप श्री बगज्जी माहराजे गजवेला ब्रह्म घोष ना पडगा पुझ्य प्रियवरस्वामी आपने संबड़ाव्या ते बदल आपने तेओना खूब-खूब आभारी चिये अपमाननी आंधियो सहन करीने कष्टनी काटाली केडियो पर डग दैने जेर खाईने के विमूख थाईने पण ब्रह्म स्वरूप श्री प्रागजी भक्ते अक्षरनी मोरली वगाड्यज राखी जे आजे समग्र अवनी आकाशमा अक्षर ब्रह्मनी आलबेल पोकारी रही छे दिवाने उन्दो करी शकाई छे परन्तु दिवानी ज्योत क्यारे अधो गामी रहती नथी उन्धा कराएला दिवानी ज्योत तो उर्द्व गामी ज होई छे एम ब्रगजी महराजने विमुख करी शकाया परन्तु तेवो ये चलावेलू अक्षर पुर्षोतम नु ज्नान येने कोई पाचु पाड़ी शकिव नही बगजी महराजनी आ अव विस्मरणिय सेवाने आजना वक्तव्य द्वार आपड़े मानी हवे परम पुज्य स्वामी श्री ना पड़े प्रार्तना करिये के तेवो ना अशिर वचंधिया पड़े कृतार्था करे परम पुज्य महंत स्वामी महराज सी स्वामी नराण भगवान नी जै, अक्षर पुर्षतम महाराद नी जै, गुनातितान स्वामी महाराद नी जै, भगजी महाराद नी जै, शास्ती जी महाराद नी जै, योगी जी महाराद नी जै, प्रमुक्स्वामी महाराद नी जै, प्रामुक्राहिमाराश्यकाम्धि महास्वाम्धि जाय। प्रियवत्स्वामी भूतवातो करें। आमें विजीरते जानताता, छुटक छुटक, पंतमें संगलन करें। एक धारा भगजी महारन इस्थिति, भगजी महारन गिनान, भगजी महारन अपन सहेला, वधी बात सुन्दर हितें करें। मैं महारतों विचारतों, तो आई बात सहबर हिए। तो आजे ज टाइम मिलें। ज एक जाँ गजे शार कारीकारी जे भगजी महाराद उपरज, तो लाक्षवतू, भगजी महाराद अपन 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 अपन, विड़िविने चोटी ने, तो भगजी उपरज, उदिवात करी। एक मुवर सिद्धी के आवे वात कर जिए बद्धावक्ता हो, पढ़ा है पेले अना सिभरुस्वामि अन अना एक स्वामि बद्धा जे पूता नो विशय है और पूरे पूरो निया आपे लोजे, आप बद्धा वक्ता हो और अद्भूत बात करी है अगे आगी से बात सामेरी न गंवे होए न इस्टा थाइग जाए एक तो वरतन जोई है और पछी अगनान अगे बेवाय तो तभार तंको आगी जाए और अखा जगतमा आग अक्षर पुषरतम निवाद बद्धाने सीथता है बद्धा जी मार कितलो मनसान के अद्पार्नु अवे अपर तो एक सब्द कोई के एक सब्द के तो उद्धाचता थे जीए आगे पार्न आगे कितलो दू लागी आगे अगे पार्न आगे कितलो मनसान के अपार्न आगे अज़ता अच्छा की नही गया आगे अगे पार्न आगेपार्न आगेऊ भगजी निस्त्य। अच्छा की बद्धान आगे पार्न आखेश आगेपार्न आगेा तो जो एकलो दू ब LAUGH तो मुरतो मने महाराЯचन तो मैमा आती है मैमा आतो गुणादितन स्वाई पन स्थिती कराई नौ दीज रख्या पैवधी वाद तो गाउंश पन जेमने अपमांच रहन करू एतो चोटो न जड़ एलो केटली वाते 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 तो गम में जाए तो अपमांच रही वातत ने परनेतलो एपने हमाथी चांटो याए तो बस घणु बदू बड़ प्राग जी भगर जी अपमांच रहन करू आप थोड़ो करें एक चप्ठी ने एक बूंद पनाए अपमांच रहन करू तो श्री जी माज पोते जवात करीज तो बड़े जी अपमांच रहन करें एक संद करांए शंद ने एक आप जी याख्या स्वामी करूंग अपर अदी अधबूत इटली सुंदर वातों करें अपर तो शू करूंग अधर भाते बस अजी अबने माग्यू आशिवद मागया भाई एपन आपन्पन ने प्राफ्थाय प्रद्धाय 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 है स्याजान श्रहे मारादी